आज की इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं 12th class English का chapter four the rat trap, जो कि आपका Flamingo Book से है और इस चैप्टर की राइटर है सेल्मा लाजलोफ। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो चैप्टर शुरू करने से पहले हम देखते हैं कि इस चैप्टर में कैरेक्टर कौन-कौन से आए हैं। तो सबसे पहले आता है peddler, और ये क्या है, rattraps बनाता है, यानी कि जो चूहेदानियाँ होती है वो बनाता है ये peddler. और peddler क्या होते हैं, जो इधर उधर घूमते रहते हैं सामान बेचने के लिए, वो होते हैं peddler. नेक्स्ट है हमारे पास crofter, जिसका मतलब होता है एक किसान, और ये क्या है, एक बूढ़ा आदमी है। नेक्स्ट है हमारे पास आयरन मास्टर, और ये क्या है, एक फैक्ट्री है रामस जो नाम की, उसका मालिक है। नेक्स्ट है हमारे पास एडला विलमेंसन, और ये क्या है, आयरन मास्टर की बेटी है। उसके बाद में है मास्टर ब्लैक स्मिथ, और ये क्या है, जो रामस जो आयरन वर्क है उसके अंदर क्या है, काम करते हैं। और उसके बाद में आता है अप्रेंटिस, जो कि एक लड़का होता है और ये मास्टर ब्लैक स्मिथ की क्या है, उनके कामों में मदद करता है। तो फाइनली यहाँ से हमारा चैप्टर शुरू होता है the rattrap. तो ये जो कहानी है ना, वो एक बहुत ही गरीब आदमी की है, जो क्या है, छोटे-छोटे rattraps बनाता है तारों से, और वो क्या है, इधर-उधर घूमता रहता है इन rattraps को बेचने के लिए। लेकिन जो वो गरीब peddler होता है ना, उसके पास इतनी पैसे नहीं आते इन rattrap से कि वो अपनी जो बेसिक नीड्स हैं वो भी पूरी कर पाए। इसीलिए वो क्या करता है, वो भीख भी मांगता है, वो क्या है, चोरियां भी करता है। और उस peddler के जो कपड़े थे वो भी एकदम फटे पुराने से थे, और उसकी गालें भी एकदम सिकुड़ चुकी थी, और उसके साथ साथ वो क्या है, भूखा भी रहता था। और साथ ही में उसकी जो लाइफ है वो क्या उदास थी और एकदम नीरस थी, उसमें कोई भी रस नहीं था। तो एक दिन जब वो rattrap बेच रहा होता है ना, तो उसके दिमाग में एक आइडिया आता है कि ये जो पूरा वर्ल्ड है वो भी तो एक rattrap की तरह ही है। और rattrap में क्या होता है, जो रैट होता है वो क्या है, अट्रैक्ट हो जाता है, जो उसका बैट रखा हुआ होता है उस ट्रैप के अंदर, उसमें वो फंस जाता है और उसको खाने की कोशिश करता है। बैट यानी कि जो हम चीज़ रखते हैं ना चूहे को पकड़ने के लिए, जैसे हमने उसमें कोई रोटी का टुकड़ा रख दिया या चीज़ रख दी या ब्रेड रख दी, तो वो यहाँ पे क्या है, बैट है। तो इसी तरीके से जो पूरा वर्ल्ड है उसके अंदर भी जो लोग हैं उनके लिए क्या है, अलग-अलग बैट्स होती हैं जो उनको अट्रैक्ट करती हैं। और लोगों के लिए ये बैट्स हो सकती हैं धन, खुशी, जो उनका शेल्टर है वो, फूड और क्लोथिंग। तो ये सारी क्या है, लोगों के लिए बैट्स होती है जो उनको अट्रैक्ट करती हैं। और जब एक इंसान इन बैट से अट्रैक्ट हो जाता है तो वो चूहे की तरह ही एक ट्रैप में फंस जाता है। और जो peddler है ना, वो सोचता है कि इसकी लाइफ ने उसके ऊपर कभी कोई दया नहीं की, इसलिए उसको क्या है, ये जो सारा वर्ल्ड है वो एक rattrap की तरह लगता है।
तो एक दिन अंधेरी सी शाम को वो क्या है रोड की एक साइड पे चल रहा था बहुत ही परेशानियों के साथ। तो उस peddler ने नोटिस किया कि यहाँ पे एक ग्रे कलर की कॉटेज है रोड साइड पे, और उसने क्या है उस कॉटेज का डोर नॉक किया और एक बूढ़े से आदमी ने वो डोर है वो खोला और उसका welcome किया। और वो जो बूढ़ा आदमी है वो एक crofter था, जैसे मैंने आपको बताया था, यानी कि वो एक किसान था और जो कि अकेला रहता था, उसके ना तो कोई पत्नी थी और ना ही बच्चे। और जो बूढ़ा आदमी है वो खुश हो जाता है उस peddler को देखते हुए कि कोई तो आया मेरे साथ बात करने के लिए, क्योंकि वैसे भी वो क्या है अकेला रहता है, तो इसलिए वो क्या है लोनली सा फील करता है। और उस crofter ने उस peddler को क्या है खाना खिलाया और जब तक सोने का टाइम नहीं हो गया तब तक वो उसके साथ क्या है ताश के पत्ते खेलता रहा। और जो बूढ़ा आदमी होता है ना वो बताता है कि वो क्या है एक crofter था रामजोस आयरन वर्क पे, यानी कि वो क्या है वहाँ पे काम करता था जो रामजोस आयरन वर्क है उसमें। लेकिन अब वो वहाँ पे काम नहीं करता, अब वो क्या है पैसे कमाता है उसकी जो गाय है उसका दूध बेचकर। और वो crofter कहता है कि पिछले मंथ क्या है उसने थर्टी क्रोनोर्स क्या है पेमेंट की है, यानी कि थर्टी क्रोनोर्स उसने कमाए हैं। तो क्रोनोर जो है वो है करेंसी स्वीडन की। और जो बूढ़ा crofter होता है वो क्या है peddler को जो उसने पैसे रखे हुए होते हैं वो दिखाता है, और उसने पैसे रखे हुए होते हैं एक लेदर पाउच में डालकर विंडो फ्रेम में उसने एक कील के ऊपर वो पैसे लटकाए हुए होते हैं। तो अगली सुबह क्या होता है ना, जो दोनों ही आदमी है यानी कि crofter और जो peddler है वो क्या है दोनों ही वो घर से क्या है सेम टाइम पर निकलते हैं। लेकिन आधा घंटे बाद में जो peddler है वो क्या है वापस आता है और फिर वो विंडो के पास आता है और जो ग्लास होता है विंडो को उसको तोड़ देता है और जो पाउच लटकाया हुआ होता है उसे क्या है वो ले लेता है और उस पाउच में से पैसे निकाल कर उस पाउच को वापस ही वहीं पर लटका देता है और फिर वो अपने रास्ते चला जाता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था ये जो peddler है वो क्या है rattrap बेचने के साथ साथ चोरियां भी करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि उसने चोरी कर ली थी। तो अब उसकी जेब में जो चुराए हुए पैसे थे उनके साथ क्या है हाईवे पे चलना उसके लिए सेफ नहीं था, तो इसीलिए उसने वो रास्ता बदला और वो क्या है एक forest के रास्ते पे चल दिया। और आगे चलकर क्या है वो क्या है एक बड़ी सी और कंफ्यूजिंग सी forest के अंदर पहुंच गया। वो चलता गया चलता गया, लेकिन उसको जो वो forest है उसका एंड नहीं मिला। तो जैसे जैसे वो forest के अंदर फंसता जा रहा था तो उसको लग रहा था कि ये जो world है वो क्या एक rattrap की तरह ही है। तो जो पैसे उसने चुराए थे वो क्या है उसके लिए एकदम बेट की तरह ही काम कर रहे थे और इसीलिए वो क्या है उस forest के अंदर फंस गया। और धीरे धीरे जो डार्कनेस है, जो अंधेरा है वो क्या है बढ़ता जा रहा था। और ये क्या है जो दिसंबर के एंड के जो डेज होते हैं उसी की बात है, इसीलिए जो forest है वो भी क्या है बहुत ही ठंडा होता जा रहा था, वहाँ पे सर्दियाँ चल रही थी।
और जब उसने क्या है होप छोड़ दी थी कि वो अब सर्वाइव नहीं कर पाएगा, तभी वो क्या है एक आवाज़ सुनता है। और वो आवाज़ होती है किसी हथौड़े के टकराने की, जो किसी आयरन मिल यानी जो किसी आयरन फैक्ट्री से आ रही होती है। और बहुत ही मुश्किलों के साथ वो उठता है और उस साउंड की ओर वो चला जाता है। और जो rattrap seller है वो उस साउंड को फॉलो करते करते क्या है रामजोस की जो आयरन वर्क्स है यानी कि रामजोस की जो फैक्ट्री है उसके अंदर पहुंच जाता है और उसके अंदर चला जाता है। तो वहाँ पर जो ब्लैक स्मिथ होता है ना वो बहुत ही दया से उस peddler की ओर देखता है और जो peddler है वो वहाँ पर रहने की परमिशन मांगता है कि क्या मैं एक रात पर यहाँ पर रह सकता हूँ। तो जो वहाँ का चीफ ब्लैक स्मिथ होता है वो बोलता है कि तुम यहाँ पर रह सकते हो। तो कुछ समय बाद में उस फैक्ट्री का जो मालिक है वो आता है ये देखने के लिए कि भाई काम जो है वो ठीक ठाक तो चल रहा है ना। और फिर जो मालिक है वो उस peddler की ओर देखता है और जिसकी हालत बहुत ही बुरी हुई होती है। लेकिन यहाँ पर कहानी में ट्विस्ट आ जाता है और जो वो मालिक होता है उस फैक्ट्री का, उससे एक गलतफहमी हो जाती है। वो उस peddler को क्या है अपना कोई पुराना जान पहचान वाला समझता है। और वो जो मालिक है वो ये सोचता है कि ये इसका कोई पुराना दोस्त है जिसका नाम है नील्स ओलोफ। और फिर वो सोचता है कि इसका पुराना दोस्त इतने फटे पुराने कपड़ों में क्यों है। लेकिन जो peddler होता है उसने कभी भी जो फैक्ट्री का मालिक है उसको नहीं देखा था और तो और वो उसका नाम भी नहीं जानता था। लेकिन जो peddler होता है ना वो भी उस आयरन मास्टर को सच्चाई नहीं बताता है। वो भी सोचता है अगर ये मुझे अपना पुराना फ्रेंड समझ रहा है तो मैं उसे समझने देता हूँ। फिर वो peddler आयरन मास्टर को बताता है कि मेरा जो है वो बुरा समय चल रहा है, इसीलिए मेरी ये हालत हो गई है। और जो आयरन मास्टर है फिर उससे कहता है कि तुम जहाँ पर अपनी पुरानी जॉब करते थे ना उसे तुम्हें क्या है रिज़ाइन नहीं करना चाहिए था, उसे तुम्हें छोड़ना नहीं चाहिए था। और फिर जो आयरन मास्टर है वो उसे peddler को क्या है अपने हाउस पे इनवाइट करता है क्रिसमस सेलिब्रेशन के लिए। लेकिन अब जो peddler था ना वो अब कोई नई परेशानी में नहीं पड़ना चाहता था, इसीलिए उसने क्या है मना कर दिया था आयरन मास्टर के साथ जाने से। तो आयरन मास्टर की एक बेटी है जिसका नाम है एडला। तो उस आयरन मास्टर ने सोचा कि जो उसकी बेटी एडला है वो उसके फ्रेंड को मना लेगी कि वो क्या है हमारे साथ रहे। इसलिए वो आयरन मास्टर घर चला गया और अपनी बेटी को लेकर आ गया। और एडला ने बहुत ही दया से उस peddler की ओर देखा और एडला ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की उस peddler से कि वो क्या है उनके घर पे चला जाए। और आखिरकार जो rattrap seller है वो क्या है मान गया उनके घर जाने के लिए। और नेक्स्ट डे क्या था, क्रिसमस था। तो जो आयरन मास्टर के जो सर्वेंट्स थे उन्होंने क्या उस peddler को नहलाया, उसके अच्छे से बाल कट किए और अच्छे से शेव भी की। और जैसे ही जो आयरन मास्टर डाइनिंग रूम में आया तो उसने peddler की ओर देखा दिन के उजाले में, तो उसे पता चल गया कि वो क्या है उसने मिस्टेक करी थी कल रात को, वो उसका कोई पुराना दोस्त नहीं है, वो एक peddler ही है। क्योंकि जब रात को आयरन मास्टर ने पहली बार उसको देखा तो उसे ऐसा लगा कि ये उसका पुराना दोस्त है, क्योंकि रात को इतना ज़्यादा वहाँ पे उजाला नहीं था, लाइट्स भी अच्छे से नहीं जल रही थी, इसलिए उसको लगा कि वो उसका पुराना दोस्त है। लेकिन अब उसको क्या है सच्चाई पता चल गई थी, इसलिए वो आयरन मास्टर उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हुआ, बहुत ज़्यादा गरजा और उससे पूछा कि तुम कौन हो।
और आयरन मास्टर ने पुलिस को बुलाने की भी धमकी दी, लेकिन जो peddler है उसने कहा कि इसमें मेरी तो कोई गलती नहीं है, क्योंकि जो आयरन मास्टर था वही उसको लाया था खुद अपना पुराना दोस्त समझ के। तो वो उसने बताया peddler ने कि मेरा किसी को धोखा देने का कोई इरादा नहीं था, इसीलिए जो आयरन मास्टर है उसने उसको जाने को कहा। लेकिन जो उस आयरन मास्टर की बेटी होती है वो चाहती है कि peddler क्या है उनके साथ ही रुके उस क्रिसमस वाले दिन, और वो कहती है कि क्यों ना हम इसको क्या है यहीं पर रहने दें और एक ही दिन जो इसको मिला है अच्छे से सेलिब्रेट करने का, वो उसको क्या है इंजॉय करने दें। और कहा कि हमें ऐसे इंसान को बाहर जाने के लिए नहीं कहना चाहिए जिससे हमने क्या है प्रॉमिस किया था कि वो क्या है हमारे साथ क्रिसमस इंजॉय कर सकता है। और फिर उसने peddler को कहा कि तुम क्या है बैठ जाओ और आराम से डिनर करो, खाना खाओ। और इवनिंग में जो क्रिसमस ट्री था उस पर भी लाइट्स लग चुकी थी और जो peddler था उसने क्या है सबको thanks किया उसको ऐसे ट्रीट करने के लिए। और अगली सुबह क्या होता है, जो आयरन मास्टर और उसकी बेटी होती है ना वो चर्च जाती हैं क्रिसमस पे कुछ सेवा करने के लिए, किसी को कुछ बांटने के लिए गए होंगे वो लोग। लेकिन जो rattrap seller था वो क्या है घर पे सोया हुआ था आराम से। और चर्च में आयरन मास्टर और उसकी बेटी को पता चलता है कि किसी rattrap seller ने एक ओल्ड crofter के जो पैसे हैं वो चोरी कर लिए हैं, उसको लूट लिया है। और ये न्यूज़ सुनकर जो एडला थी वो बहुत ही ज़्यादा उदास हो गई और उसके जो फादर हैं वो डर गए थे कहीं जो rattrap seller है वो तो अभी घर पे ही है, कहीं वो हमारी जो चांदी की चम्मच है वो ना चोरी कर ले अभी। लेकिन जो उनकी कार पार्किंग करता है ना वो बता देता है कि peddler ने क्या है यहाँ से कुछ भी नहीं चुराया है, कुछ भी नहीं लिया है, बल्कि उसने तो क्या है एडला के लिए एक छोटा सा पैकेट छोड़ा है और उस पैकेट के अंदर उसको एक छोटा सा क्या है rattrap मिलता है और उसी के साथ साथ उसको उस पैकेज के अंदर थर्टी क्रोनोर मिलते हैं और एक लेटर भी मिलता है। और उस लेटर के अंदर उस peddler ने क्या है thank कर रखा था एडला को उसके साथ इतना अच्छा बिहेव करने के लिए। और उसने लिख रखा था कि अगर वो सच में कैप्टन होता, यानी कि अगर वो सच में उसके फादर का फ्रेंड होता, तो वो क्या है कभी भी उनको परेशान नहीं करता क्रिसमस पर। और उसने एडला से रिक्वेस्ट भी की जो ओल्ड crofter के पैसे उसने उस पैकेज में रखे हैं वो भी क्या है उसको वापस कर दे। और peddler ने लिख रखा था कि ये जो rattrap है वो क्या है तुम्हारे लिए क्रिसमस का प्रेजेंट है। तो चैप्टर तो यहीं पर ख़त्म होता है। लास्ट में एक क्वेश्चन है कि जो क्रोनोर है वो किस कंट्री की करेंसी है, जल्दी जल्दी कमेंट कर दो क्योंकि मैंने वीडियो में बता रखा है। और इसके वन मार्क का क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी जल्दी आ जाएंगे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अरे रुको, जाते जाते ये तो बता जाओ एक्सप्लेनेशन कैसी लगी।